Dosto नमस्कार, मैं प्रवीण prakritik gaon से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अक्सर जो है किसान भाई जो मछली का पालन करते हैं उनके तालाब में हरे रंग की काई जम जाती है। ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। इसका लेकिन तरीका है नेचुरल प्राकृतिक विधि से आप इसको जो है नेचुरल तरीके से इसको हटा सकते हैं। आज की वीडियो में इसी के बारे में हम बताने वाले हैं, कुछ पॉइंट्स बताएंगे जिससे आपके तालाब में अगर हरी काई जिसे एल्गी भी कहते हैं अगर वो जम रही है तो आप उसको ईजली रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर आपके तालाब में हरी काई जम जाती है तो ये देखिए, जैसे कि दाने हैं, जो जो भी आप मछलियों के दाने फेंकते हैं, जब आपके दाने बच जाते हैं तो फिर ये किनारे जम करके ये भी एक तरह से काई बनाते हैं। दूसरी चीज़, जब phyto planktones की मात्रा आपके तालाब में बढ़ जाती है तब ये हरी काई देखने को मिलती है। एक तरह से phyto planktones ही होते हैं। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ आप क्या करिए, अगर आपके पास पानी निकालने का साधन है तो आप water एक्सचेंज कर दीजिए, पानी को बदल दीजिए। अगर नहीं है तो आप सबसे पहले क्या करिए कि जो मछलियों को दाना फेंक रहे हैं वो फेंकना बंद कर दीजिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, दाना फेंकना बंद कर देंगे। अगर हमारे पास साधन है पानी निकालने का तो हम पानी निकालेंगे, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, उसमें हम चूने का प्रयोग कर देंगे। चूने का प्रयोग आप पूछेंगे कितनी मात्रा में करना है, डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम किलोग्राम पर हेक्टेयर चूना आपको फेंकना है। डेढ़ सौ से दो सौ किलोग्राम पर हेक्टेयर के हिसाब से आप अपने तालाब में चूना कैसे फेंकते हैं इसकी विधि भी हमारे चैनल पर आप जाके देखिएगा, मिल जाएगी पुरानी वीडियो में। तो उस तरह से जो है चूना, जो बूझा हुआ चूना, मतलब मार्केट से ले आकर के और उसको बुझा करके तब फेंका जाता है। तो डेढ़ सौ से दो सौ किलोग्राम पर हेक्टेयर के हिसाब से आप चूना फेंक दीजिए। दोस्तों, अगली चीज़ क्या है, अगली अगला एक और तरीका है कि हम ऐसा करें कि अगर हमारे तालाब में अक्सर ये काई जमने की शिकायत मिलती है, जैसे ये होता है कि भाई कभी कभार जम गया, लेकिन अगर अक्सर आपको देखने को ऐसा मिल रहा है तो आप अपने में अपने तालाब में जो सरफेस लेवल की मछलियाँ होती हैं, जैसे सिल्वर कार्प हुई, आप उसको ले आकर के छोड़ दीजिए। वो मछलियाँ, भोजन ही उनका यही होता है, वो मछलियाँ खा खा कर जो है बिल्कुल सही कर देंगी, आपका तालाब एकदम क्लीन रहेगा। दोस्तों, <clears throat> अगली चीज़ क्या है, अगर किसी किसान भाई का बहुत छोटा सा तालाब है, जैसे आधे एकड़ का, या तो बहुत एक छोटी सी पोखरी है या छोटा सा पोखरा है, तो अगर बहुत छोटी एरिया में तालाब है, अगर उनके में जम रही हो तो एक, एक वो, वो भी उपाय कर सकते हैं कि उसमें जैसे जो सूर्य की किरण आ रही है आपके तालाब में, उसको रोक दीजिए। जब आप रोक देंगे, जैसे किसी पन्नी से आप अपने तालाब को ढकवा दीजिए ताकि डायरेक्ट जो है सूरज की किरणें ना पड़ने पाए आपके तालाब में। अगर पड़ेगी तो अमोनिया, ये जब भी जो भी ये हरी काई होती है, अगर आप इसको नहीं निकालेंगे तो ये अमोनिया बन जाएगी और घातक बीमारियां हो जाएंगी। तो दोस्तों, आप जो है पन्नी लगा करके, आप जो है या कोई पन्नी या कोई किसी भी टेंट लगा करके कैसे भी आप जो है डायरेक्ट जो सूर्य की किरणें पड़ रही हैं आप उसको ढकवा दीजिए, जिससे आप डायरेक्ट सूर्य की किरणें ना पड़ने पाए। दोस्तों और और अगली चीज़, अगर आपके तालाब में सपोज करिए जम गई हैं तो आप क्या करिए, एरिएटर लगाइए या फिर पंप का पानी एक तरफ से गिराइए। एक तरफ से जब थोड़ा ऊंचाई से गिराएंगे तो जो तरंगे होंगी, जो लहरें होंगी, वो जो है इन हरी काइयों को एक किनारे लगा देंगी। उसके बाद आप किनारे जाल से या किसी तरह से आप जो है उसको निकलवा दीजिए अपने तालाब में, क्योंकि वो जब तक रहेंगी आपकी मछलियों के लिए हानिकारक ही हैं और अमोनिया ही क्रिएट करेंगी। तो आप निकलवा देंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो इसीलिए दोस्तों आप जो है हरी काई से इस तरह से प्राकृतिक तरीके से आप जो है निपट सकते हैं। दोस्तों ऐसे छोटे-छोटे टिप्स के लिए हमारे चैनल prakritik gaon पे जुड़े रहिए।
अबे मैं मत फेंका अबे मैं मत।
अगर आप नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि ऐसी छोटी सी छोटी जो मछली की जानकारियाँ हैं machali palan की, हम अपने ग्राउंड लेवल से हम आप तक सीधे पहुँचा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।